मुंबई विशाखापटनम नईवी में सेलर की जॉब मिलने के बाद एक शाक्स किस एक्सचेंज करवा कर महिला बनने पर उसे सर्विस से बर्खास्त कर दिया गया है नियम के मुताबिक इस पोस्ट पर सिर्फ पुरुशों की भरती की जाती है बताया जा रहा है कि इंडियन नेवी में ऐसा यह पहला मामला है सेलर ने कहा है कि वा फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगा और पीम नरेंद्र मोधी को लेटर भी लिखेगा नवी ने जारी किया प्रेस नोट मनीश कुमार गरी नाम के इस शक्स ने अपना सेक्सचेंज करवाने के बाद नाम बदल कर सभी गरी रख लिया है इंडियन नवी की ओर से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि मनीश ने चुटी के दौरान किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में सरजरी के जड़ी इस एक्सचेंज करवाया यह काम उन्होंने अपनी मार्जी से किया था नवी का कहना है कि सेलर की पोस्ट पर भरती होने के दौरान मनीश का जो जयान्ड था उसमें बदलाव कर उन्होंने भरती के नियमों को तोड़ा है सेलर ने क्या कहा सभी गरी ने टीवी चानलों से बातचीज में कहा मैं इंसाफ के लिए लड़ूंगी और पीएम नरेंद्र मोदी को इस बारे में लेटर भी लिखूंगी मेरे पास पहले जितनी ही काबिलियत है वे मुझे बर्खास्त कैसे कर सकते हैं मैं सुप्रीम कोर्ट भी जाऊंगी अपने हक के लिए लड़ूंगी 22 दिन की छुटी लेकर करवाया सेक्सचेंज मुंबल के रहने वाले मनीश ने एक पुरुश के रूप में साथ साल पहले इस्टन नावल कमान के मरीन इंजिनेरिंग डिपार्टमेंट में बतौर सिपाही जवाइन किया था उनका कहना है कि सर्विस के कुछ सालों बाद उन्हें महसूस हुआ कि उनके अंदर एक महिला है इसके बाद 2016 में उन्होंने विशाखा पटनम में एक डॉक्टर से बात की और अपना इलाज करवाया मनीश ने बताया कि डॉक्टर ने उन्हें सेक्सचेंज करवाने की सलाह दी इसके बाद उन्होंने 22 दिन की छुटी ली और दिली में सेक्स री असाइन्मेंट सर्जरी करवाई सर्जरी के बाद वे विशाखा पटनम के नेवी बेस में सभी बनकर लोटे इसके बाद उन्होंने बाल बढ़ा लिये और साढ़ी पेहननी शुरू कर दी, नहीं मिलेगी पेंशन. मनीश का मामला जब नवी के बड़े अफसरों तक पहँचा तो उन्होंने इसे रक्षा मंत्राले के पास भेज दिया, कई महीनों की जाच के बाद अब मंत्राले ने मनीश उर्फ सभी को नौकरी से बर्खास्त करने का फैसला लिया है, मनीश ने सिर्फ साथ साल की सर्विस प प्रेस करें आपका हमारी ये विडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद